सब्सक्राइब और आप सभी लोग थर्ड पार्ट देख रहे हैं चाप्टा का नाम प्रिंट एंड दा मॉडर्ण वर्ड है मैंने की प्रिंट कल्चर एंड दा मॉडर्ण वर्ड है चाप्टर सेवन समझने की कोशिश करते हैं कि किस तरीके से नाइंटीन के टाइम पीरड में जब भूम आया किताबों को लेकर तो पुराने जमाने में जब प्रिंटिंग कल्चर हुआ करता था तो उस टाइम पीरड के अंदर कहीं न करें आप देखेंगे कि उसका विरोध भी होता था आज क पर पूरी तरीके से जो मीडिया है वो तो मैं कह सकता हूं कि लोगों के इशारों पे भी चलाई जा सकती है और चलाई जा भी रही है लेकिन पुराने जमाने में जब प्रिंटिंग कल्चर आया लोगों के सामने तो वहां पी चीज़े कैसे बदलती है वो समझेंगे वीड फैमिली टेलिग्राम अकाउंट है जहां पे आपको नोट्स मिलते हैं तो जरूर जाहिएगा और साथ में इंस्टरग्राम हमारा इपार्चला चानल है इंस्टरग्राम पे भी हम लोग है अबलेबल तो आपको विक्वेरी करना चाते है तो वहां पे जरूर बने रहीएग उनोंने किस तरीके से चीजों को देखा जैसे जे प्रेंटिंग गल्चर बढ़ता चला गएगी तो रिलिज्यस डिबेट भी बढ़ती चली गई और कहीं न कहीं हमने print का डर भी देखा लोगों के मन में इसलिए समाज में print और लोगों के अलग अलग भेद भाव या मैं कह सकता हूं सोच जो थी वो बदलने लग गई तो ये पूरा स्टरीज रहेगा इस सेशन के अंदर आई होप आपने वीडियो के पहले और दूसरे लेक्चर भी देखे होंगे जिससे आपको मदद मिलेगी समझने में कि पूरे चाप्टर के अंदर क्या था बात करते हैं मुदरन यानि कि प्रिंटिंग और उसका असर यानि कि उसका इंपेक्ट मुदरन क्या है आप समझ चुके हैं चापे खाने का अविश्कार महस टेक्निक तीर दिस्टी से नाट की बदलाओ की शुरुवात नहीं थी उस तक उतपादम के नए तरीकों ने समझी अब देखे जब प्रिंटिंग नहीं था ना जब मुदरन जिसे हम बोलते हैं वो नहीं था तो लोगों के सामने कुछ भी चीज बोल दी जाती थी लोगों को लगता था कि वही सच है क्योंकि धर्म गुरुवों ने यही कहा है और यही चीजे पूरे समाज में चलती को यानि कि पुस्तक उत्पादर ने किसने पुस्तक उत्पादर ने कहीं ना कहीं अगर आप देखो तो नए तरीके से लोगों को सोचने पर मजबूर करा नए तरीके से लोग यह देखने लगे किस तरीके से समाज जो है चलेगा या लोगों की जिंदी की कैसी थी लोगों ने हर चीज पर विचार करना चालू कर दिया क्यों कि मार्केट मेरा पुष्टकों की जो बूम था ना जो किताबों का बूम था वो इतना जादा हो गया अपनी बड़ी मातरा पर हो गया कि कोई गिंती ही नहीं तो इसलिए नया पाथन वर्ग सामने आया लोग पढ़ने वाल पर अफकॉस बहुत समय जादा लग रहा था तो अभी प्रिंटिंग गल्चर से क्या हो क्योंकि हमने इटली में पढ़ ले था कि उस बंदे ने करांती ला दी और कई 30-40 सालों तक यहीं सिस्टम चलता रहा तो उसकी वएसे मैं कह सकता हूं कि प्रिंटिंग प्रेस की वज की आतनी सारी किताबे की लोग पढ़ने के लिए सारे आतूर हो गये आजिकी टम मांकिटन के अंदर आपसंar होगा कि कही ना कही किताबों की जगह आई-फ़ून-फ्॔न कामराजीचीट सारी मातरा में बहुत बड़ी मातरा में present time पे फेले हुए अप पुराने जमाने में अगर आप देखो तो उस टाइम पिरिट पे जब किताब आई आई थी तो उसका बूम हो रखा था कॉमन लोग जो थे कॉमन पिपल लिव इन दे वर्ल अफ औरल गल्चर जायता लोग अभी भी औरल गल्चर की बाते सुनते थे इसे एक्जामपल के लिए पुराने जमाने में ऐसे ऐसे हुआ था हमारे माँ तो ऐसे हुआ था कक्का जी ने ये कहा था दर्दा जी ने ये कहा था उन्होंने ऐसे किया था इसमें एक ऐसा राक्ष्टर था लोग सुनता सुरा करते थे मूझ से और उसी को सचमान लिया करते लेकिन सही माहिने में तो यह है कि अभी भी लोग कहीं न कहीं किताबों पर पूरी तरीके से भरोसा नहीं कर रहे थे कुछ लोग अमीर वर जिनके पास पैसा था उन्होंने इन चीजों पर भरोसा करना चालों कर दिया था तो इसी लिए लोग कही न कही देख सकते हैं पवित्र गाथाएं पढ़ने लगे लोग पवित्र गरंथ पढ़ने लगे लोगों ने पढ़ाया लोगों ने सुनाया इंधुसरे को इवन आप देखें तो पुस्तक जो है लोगों के न्यू कल्चर का हिस्सा बन गया जहां लोग कहीं ना कैसे आज़ी रेट में होता है आप सुबह उड़ते ही आप फोन चला लेते हैं तो फोन स्मार्ट फोन जो है आपकी लाइफ का हिस्सा बन चुका है ऐसी पुराने जमाने में अगर उस समय का समय अगर आप देखें तो उस समय किताब जियर रेडिंग करने का तरीका था ना वो लोगों की लाइफ में कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा इन्वाव लोग ज़या था इसलिए आप कह सकते हैं न्यू रीडिंग कल्चर वाज इजी एंड एस लिटरसी रेट वर वेरी लोग क्योंकि अफकॉस जब प्रिंटिंग कल्चर आया होगा जायत लोगों पढ़ना नहीं आता होगा लेकिन अफकॉस लिटरसी रेट लोग होगा लेकिन जो लोग अपना चालू करा लोगों ने चित्र और लोग कथाओं को बेचितरत करना चालू करा जो बहुत फेमस हैं लोगों के बीच में लोगों ने गाउं की शहरों की एवन हर तरीकी की चीजों को लिखा पढ़ा देखा और लोगों को मजबूर कराया कि ये बात सच है इसका प्रिंटिंग करें लेजी तो यानि कि प्रेंटिंग करें इतना बूंग हो गया कि इसके लोगों का जमावड़ा दुकानों में ही लगने लग गया जैसे आज की लेट में लोग पबजी खेलने के लिए एक सार दस बारा लोग इखटा हो जाते हैं और गेम खेल रहे होते हैं तो उसी time period में अगर आप notice करेंगे तो बहुत सारे groups के लोग होते थे और आपस में किताबे बैठके पढ़ा करते थे तो यह तरीका था उस time period पे तो the hearing public and the reading public become इंटर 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 लिखा हुए इसमें और बाकी मतलब एक तरीके से आपस में उलच जाना ऐसा कुछ है ठीक है तो कोई नहीं वर्ड पे मत जाईए समझने की प्रेगोशिच करिएगा कि क्या है ठीक है उसके पाद नेक्स्ट अगर बात करी कि किताबे तो इतनी प्रिंट हो गई तो रिलिजियस बहस होने लग गई रिलिजियस बहस कैसे होने लगी प्रिंट क्रेट दा वाइट सर्कुलर ऑफ आइडिया जो किताब फ्रांस में छप है आपको कुछ भी सीखना है आप तुरंट यूटूब सर्च करते हैं और फटाफट उसमें से एक आइडिया देख लेते हैं यह ऐसे होगा वह वैसे होगा तो यह तो तरीका है ना तो उस जमाने पर यह तरीका होगा करता था कि लोग नए वर्ल्ड में क्या चल रहा है उ मतलब कई लोगों के दिमांग में जो व्यपार पुस्तक जो बढ़ रही थी बहुत बड़ी मातरा में बहुत असर डाल रही थी जैसे धर्म गुरूओं के बारे में लोगों ने कहा कि किताबों की वेज़े से कहीं ना कहीं विद्रोही चीजें या कुछ ऐसी गलत चीजें हैं जो लोग पढ़ रहे हैं और लोग उन्हें फैला रहे हैं जैसे स्पेशली भगवान से रिलेटिड दा आथॉरिटी और वेल्यूबल लिटर्चर वोड बी डिस्ट्रॉइ मतलब कहने का मतलब है कि जो पवित गरंद थे गाताएं थी बाइबल थी कुरान थे वेद थे ये सारी चीजे जो बुराने जमाने में लिखी गई थी वो अब कहीं न कहीं प्रिंटिंग गल्चर के मादनें से सबी लोगों तक महुझ रही है तो लोगों को पता चल जाता है कि असल में इसमें क्या है ऐसे गीता में लोग कहते है कि कृष्ण ने ये कहा था और तुम्ह प्रूफ करके दिखा है कि गीता कुरान बाइबल में लिखी हुई और तो ऐसा लोगों को प्रूफ जब होने लग गया जब कहीं न कहीं लोगों ने खुद किताबों को पढ़ना चालू करा तो लोगों को समझ में है कि सच क्या है तो जो बड़े-बड़े धर्मगृु प कौन हो सकता है जो वेदों को प्रिंट करेगा लोगों तक पहुंचा देगा और लोग फिर सच मानने लग जाएंगे तो यह चीजे थोड़ी डिसकुशन वाली थी तो इसकी वेशे कहीं न कहीं अगर प्रिंट मेडिया का बहुत सारा क्रिटिसम हुआ कि आपने लोगों तक चीजे पहुचा दी तो आफ़कॉस लोग मंदिरों के अंदर मजजितों के अंदर चर्च के अंदर जो पाधरी कहरा है कि अगर आपको अपना क्या कहते हैं दुख कम करना है तो आप आईए डोनेशन करिए या कुरान में कहा जाता है कि भई किसी के हिंसा नहीं करने चाहि और इसकी वेसे आप देखोगे कि कहीं ना कहीं आप यूरोप के अंदर रिलीजिएस चीजों के उपर इंडिया के अंदर बात में जब प्रेंटिंग गल्चर आया तो इसकी वेसे इंडिया के इंदर भी इसका इंपक्ट बहुत बड़ी मात्रा में लोगों ने देखा लो उन्होंने बताया कि किस तरीके से जो प्रोटेस्टेंस लोग होते हैं चर्च के बीतर विवाजन हुआ और उन्होंने प्रोटेस्टेंस सुधार आंदोलन की शुरुवात करी क्या था यह प्रोटेस्टेंस अगर आपको जानना है तो आप जाएए नए शब्द को खोजिए और पढ़िए सोलिश अताब जी के यरोप में रोमन कैथलिक चर्च में सुधार का अंदोलन चालू हुआ मातिन लूटर प्रोटेस्टेंस सुधारकों में से एक थे इस अंदोलन ने कैथलिक इसाईयों के मत के विरोध में कही धारा ही निकाली मतलब भी बंदा कौन है मात कैथलिक चर्च वाले लोग हैं वो किस तरीकी से जान कुछ के बाइबल की चीज़ों को बता के बोलते रहते कि बाइबल में यह लिखा है और तुम्हें ऐसे ही अपने धर्मों को कम करना पड़ेगा यह धरती विनाश का कारण तुम इंसान लोग हो तो यह कैथलिक चर्च आंदोलन चलाया लोग को बताया कि किस तरीक से चर्च जो है गलत आपको बताता रहता है इसी वज़े से माथीन लूटर ने क्या करा बताया कि किस तरीक से जो कहीं ना कहीं देगो दब प्रिंटिंग इस अल्टिमेट गिफ्ट ऑफ गॉड एंग ग्रेटेस्ट वन सेवरल स्कॉलर्स उन्होंने ही कहा और नहीं प्रिंटिंग केल्चर है जहां केथुलीग क्रेटिंग करते शहरे钱 का सहयोग करते तकी किस तरीकेसे सरीक जो है लोग को सच बता रही हैlla को दिखा रही की लोग किस तरीक के से लोग को लूटतें तो यह अच्छी बात थी एक एक्जामपल हमारे भारत के इंदर भी बहुत सारे ऐसे लोग थे जिन्हों ने बाते सच करके दिखाई कि गीता कुराण इन सब चीजों के इंदर लिखा हुए असल में यह चीज़े लिखी हुई है और आपको गुम्रहा किया जाता है तो यह चीज़े यहां पर कैथुलिक हैं उन्होंने उनका पर्दा फार्श करा अब देखेंगे कि बहुत लोगों ने फिर बहुत सारे मलब लोगों के बीचे मतभेद पैदा होने लगे जिस तरीके से मातिन लूटर हैं tutto तीन हजार झ Strange लोग किस तरीके से लोग को बेवकुप बनाते तो इसलिए आलोचना है हमारे सामने होने लग गई कि लोग कर वैक्ती कैसे किसी बी चीज़ कर नहाँ सकता है इसे Bible के बारे मनोंने बताया किस तरीके से Bible के अंदर ये चीज़े लिखी हुई है लेकिन ये चीज़े आपको बताई जाती है example के लिए यहाँ पर मनोक्यू करके आपकी बुक के अंदर लिखा हुआ है कि Bible के संदेश को उसने पढ़ा और फिर रोम कैथलिक लोगों ने इसका विरोत करा उन्होंने कहा कि आप ऐसा नहीं कर सकते हो मतलब इसमें एक स्टोरी दे रखी है कि किस तरीके से फाइनली उसने लोग को समझाने की कोशिश करी लेकिन फिर भी जो मिनोग के जिसने बाइबल को बहुत अच्छी तरीके से पढ़ा लोग को समझाने की कोशिश करी बाद में उसको मार जिया गया सिर्फ इसलिए कि मतलब वो लोग को सच ना बता दे मतलब यह चीजी जो थी प्रेंटिंग कर जाने की वेसे लोग को परदाफास होना चारू हुआ इसी वेसे लोग कहते हैं कि रोमन कैथोलिक के लोग कही ना कही रेडिंग की चीजों से परिशान हो गए थे वो चाहते थे कि ऐसे पब्लिशर के उपर और ऐसे बुक सेलर के उपर रेस्टिक्शन लगानी चाहिए या उनके उपर कोई टैक्स इंपोस करना चाहिए अगर वो लोग के सामने कही ना कही ऐसे चीज़े दिखा रहे इसलिए इटली के इंदर रोम के इंदर और उसके बाद ये चैथुलिक लोग के खिलाफ के खिलाफ जब चीज़े प्रिंट करते थे बताते थे तो कहीं न कहीं उनके उपर कही ना कि क्या लगा दिया तो 1558 के टाइम पीरड में अगर आप देखें तो प्रतिबंध लगाया गया था लगाने का कारण सिंपल सही है जैसे आज के पत्रकार अगर सरकार के खिलाफ कुछ भी गलत बोलते हैं जो रूलिंग सरकार होती है उनका मुझ बंद करन जो कैथोलिक लोगों का परदा भाश करने वाले जो प्रोटेस्टन सांदोलन चलाए गए थे मातिन लूटर के दुआरा वो आपके लिए बहुत ज़रूरी हो सकता है क्लास 12 के अंदर भी क्लास 11 के अंदर भी इसके बारे में आप पढ़ेंगे फ्यूचर में जाके हिस्ट जाए जुड़िये नोट्स चाहां अच्छा लगता है वीडियो छे लाइक से सब्सक्राइब ज़रूर करिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी इस इस वीडियो